फिलहाल यार बीस हजार की प्राइस रेंज के अंदर बहुत सारे स्मार्टफोन आ गए हैं। लेटेस्ट मोटो का लॉन्च हुआ moto g82 आपको देखने को मिलता है, वहीं पे OnePlus का भी OnePlus Nord CE 2 Lite smartphone देखने को मिलता है। दोनों के बीच में काफी सारी कंफ्यूजन है, कौन सा लेना चाहिए, किसका Camera बेटर है, किसकी ब्रांड वैल्यू आपको अच्छी देखने को मिलती है, किसका यूआई यहाँ पे एक्सपीरियंस आपको अच्छा देखने को मिलेगा। तो आज की वीडियो में आपको फुल टू यहाँ पे बताने वाला हूं किसमें आपको पैसे यहाँ पे डालने चाहिए, चाहे वो हो moto g82 या आपका हो OnePlus Nord CE 2 Lite, कौन सा आपके लिए यहाँ पे better value for money provide करता है। तो बिना टाइम गवाए वीडियो को करते ही शुरू। उससे पहले अभी तक आपने नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब तो वो रेड वाला बटन जरूर से दबा देना, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर से कर देना। अब देखो एक चीज यहाँ पे जरूर से बता दूं कि बैक में दोनों में ही आपको प्लास्टिक देखने को मिल जाता है, दोनों ही थोड़ी थोड़ी मैटी फिनिश में आपको यहाँ पे प्लास्टिक देखने को मिलेगी। अगर कलर वाइज बताऊंगा तो मुझे यार मोटो का ये व्हाइट वाला वेरिएंट काफी ज्यादा पसंद आया है। OnePlus का ठीक है लेकिन वो सस्ती वाली फीलिंग थोड़ी यहाँ पे देता है। अब OnePlus में मैट वाला आपको प्लास्टिक मिलती है तो इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्मचेस हो गया या स्क्रैचेस हो गया बहुत ही कम विजिबल होंगे। मोटो में ये व्हाइट वाले वेरिएंट में भी आप देखोगे उस टाइप वाली ही फिनिश आती है, तो इसके अंदर भी विजिबिलिटी या फिंगरप्रिंट स्मचेस की कहूं या मैं स्क्रैचेस कहूं काफी कम रहती है। हालांकि यार आजकल मोटो की यार एक मोटो चलता हुआ आ रहा है कि यार वो काफी लाइट और काफी हल्के फोन यहाँ पे बना रहे हैं और यहाँ पे इसका कोई भी कॉम्पिटिशन नहीं है मैं कह सकता हूं। और यहाँ पे OnePlus इतना इनोवेशन तो नहीं कर रहा है, आपको यहाँ पे यार one hand users friendly smartphone नहीं मिलेगा। ये एक हैवी वाला मटेरियल आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, हैवी ड्राइवर है भैया, आपको इसको यूज करने के लिए दो हाथ की जरूरत पड़ेगी। मोटो बहुत ही हल्का आपको देखने को मिलता है, बहुत ही इजीली आप वन हैंड यूजेस इसके अंदर कर सकते हो। तो अगर आपको इन हैंड फील या बेटर एक्सपीरियंस चाहिए जो कि प्रीमियम वाली आपको देखने को मिलती है, नाम से तो आपको वो OnePlus लगेगा लेकिन यार एक्चुअली में वो आपको यहाँ पे मोटो प्रोवाइड करता है। इन हैंड फील हो गया या बेटर अगर लुक वाइज भी मैं कहूं तो यार मुझे यहाँ पे मोटो काफी ज्यादा सही लगा है as compare to OnePlus. बाकी यार दोनों में ही आपको साइड माउंटेड ही फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, दोनों का क्विक है, काफी इजीली अनलॉक हो जाता है एंड दोनों में ही आपको three point five M M jack भी मिल जाएगा। लेकिन मोटो यहाँ पे बाजी मारता है कि यार आपको डुअल स्टूडियो स्पीकर देता है, वो भी डॉल्बी एटमॉस की ट्यूनिंग के साथ, काफी लाउड एंड काफी अच्छे क्रिस्प साउंड के साथ देखने को मिलता है। OnePlus में सिंगल ही मिलता है, लाउड जरूर से है, अच्छा स्पीकर मिल जाएगा लेकिन स्टूडियो स्पीकर का मजा ही अलग रहता है। हालांकि यार हाँ बैक में प्लास्टिक होने के कारण ना यहाँ पे मोटो थोड़ा सा वाइब्रेट होता है, जब आप फुल वॉल्यूम वगैरह में सुनो कुछ ना तो वाइब्रेशन आपको बैक प्लास्टिक में यहाँ पे थोड़ा सा फील होगा। बाकी हैप्टिक्स वगैरह दोनों में ही एवरेज वाले आपको देखने को मिल जाते हैं, थोड़ा सा वाइब्रेशन वाला वो फीडबैक देखने को मिलता है, ठीक ठाक से आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। एंड दोनों में ही आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है, यानी आप दो सिम लगा लो या एक सिम और एक माइक्रो एसडी कार्ड लगा लो, लेकिन दोनों ही 5G smartphone है। लेकिन मोटो आपको देता है तेरह 5G के बैंड, वहीं पे OnePlus सिर्फ सात बैंड देता है। तो यहाँ पे भी मोटो थोड़ा सा बेटर आपको देखने को मिलेगा। हालांकि 4G plus का कनेक्शन दोनों में ही काफी अच्छा आपको देखने को मिल जाता है, लेकिन हाँ मोटो आपको एनएफसी भी देता है, वो यहाँ पे OnePlus नहीं देता हुआ मिलेगा। लेकिन बाकी बात रहती है Display की, जहां पे मेजर आपको चेंजेस देखने को मिलते हैं। OnePlus में आपको एक तरफ देखने के लिए मिल जाएगी 6.59 इंच की फुल एचडी प्लस 120 हर्ट्ज की एलसीडी Display, वहीं पे आपको moto g82 में देखने को मिलती है 6.6 इंच की full HD plus P OLED टेन बिट की 90 हर्ट्ज डिस्प्ले देखने को मिलती है। एंड पी ओलेड और नॉर्मल एलसीडी का फर्क तो आप ऐसे ही देख पाओगे। सबसे पहले तो बेजल्स और चिन आप देख सकते हो कितने पतले यहाँ पे मोटोरोला में आपको देखने को मिलते हैं। ये पी ओलेड का मजा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि इतने पतले बेजल्स, इतने पतले चिन देखने को मिलते हैं। फुल टू वाला एकदम मस्त वाला एक्सपीरियंस देता है। वहीं पे वन प्लस में मोटे मोटे चिन आपको देखने के लिए मिलेंगे। एंड खास करके यार जब आप आउटडोर लेके जाते हो तो जब आपको पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है कि पता चलता है कि मोटो बहुत ज्यादा ब्राइट है, बहुत ही ईजिली यहाँ पे आपको आउटडोर में विजिबल हो जाएगा। आपको यार एलसीडी डिस्प्ले के साथ वन प्लस में थोड़ा सा यहाँ पे जोर ज्यादा लगाना पड़ेगा दिखने के मामले में। बाकी यार लेकिन यार दोनों की ही कैपेबिलिटी सेम है, यानी दोनों में ही आप फोर के वीडियो नहीं देख सकते, दोनों में आप एचडीआर वीडियो नहीं देख सकते, तो वो चीज आपको दोनों में ही देखने के लिए मिल जाएगी। बाकी दोनों में ही वाइड वन एल वन का सर्टिफिकेट भी देखने को मिल जाता है। अब लेकिन यार यहाँ पे डिस्प्ले क्वालिटी की बात रहती है तो ये चीज मैं जरूर से कह सकता हूँ कि व्यूइंग एंगल आपको मोटो में काफी मस्त देखने को मिलते हैं। डीप ब्लैक्स मोटो के काफी ज्यादा अच्छे आपको देखने को मिलेंगे। इवन यार कलर्स वगैरह भी यहाँ पे टेन बिट पैनल के साथ बहुत ही बेटर मोटो यहाँ पे निकाल के देता है। हल्का सा सैचुरेटेड साइड में मोटो की डिस्प्ले आपको ज्यादा देखने को मिलेगी, कलर्स वगैरह वाइब्रेंट थोड़े से ज्यादा मोटो के अंदर देखने के लिए मिलते हैं। एंड मोटो की डिस्प्ले भाई एक नंबर आपको देखने को मिलेगी, मतलब full to experience Dolby Atmos के साथ आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छा डिस्प्ले के मामले में मैं कहूंगा देखने को मिलेगा। एंड 90 हर्ट्ज एंड 120 हर्ट्ज में आपको कोई इतना डिफरेंस नहीं पता चलेगा, ये चीज मैं कह सकता हूं। लेकिन यार डिस्प्ले मोटोरोला बहुत ही अच्छी यहाँ पे निकाल के दे रहा है। बाकी यार जो कि दोनों में ही सेम चीज देखने को मिलती है वो है प्रोसेसर। दोनों में ही स्नैपड्रैगन का 695 आपको देखने को मिल जाता है। एंटूटू देख लो, गीकबेंच देख लो, सीपीयू थ्रॉटलिंग देख लो, दोनों में ही सिमिलर आपको देखने को मिलेगा। एंड सिमिलर कहां पे और चीज रहती है वो है ऐप ओपनिंग में। चाहे दोनों में ही आप ऐप ओपनिंग कर लो, क्लोजिंग कर लो, दोनों ही एकदम टाइम टू टाइम साथ ही साथ यहाँ पे आते हैं। जैसे साथ ही साथ ना निभाना, दोनों ही साथ साथ चलते हैं। दोनों में ऐप के वीडियो में काफी क्विकली स्विच हो जाता है, दोनों के एनिमेशन काफी अच्छे देखने को मिलते हैं, स्क्रॉलिंग भी दोनों में ही एकदम स्मूदर आपको चलती हुई मिलेगी। इवन ऐप मैनेजमेंट भी दोनों का ही काफी अच्छा आपको देखने के लिए मिल जाता है। अगर मैं डे टू डे यूज के मामले में कहूंगा तो आपको इतना कोई भी डिफरेंस दोनों में से ही किसी में नहीं देखने को मिलेगा। बाकी अगर बात रहती है गेमिंग की, गेमिंग में भी सेटिंग आपको दोनों में ही अल्ट्रा वाली देखने को मिलती है, यानी 40 एफपीएस तक दोनों में ही आप गेम प्ले कर सकते हो और दोनों में ही सिमिलर चलता हुआ मिलता है। दोनों में ही फ्रेम ड्रॉप इतने ज्यादा आपको नहीं देखने को मिलेंगे। अच्छी तरीके से आप इसके अंदर गेम प्ले कर सकते हो, काफी अच्छी गेमिंग हो जाती है ओवरऑल दोनों के ही अंदर। कोई इतना मेजर मुझे फर्क यहाँ पे गेमिंग के मामले में तो मैं कहूंगा नहीं पता चला है। एंड हीटिंग वगैरह भी यार दोनों में नहीं होती है, तो प्रोसेसर सेम है, ऑप्टिमाइजेशन भी ऑलमोस्ट सेम आपको देखने को मिलेगी, दोनों ही अच्छी तरीके से वर्क कर रहे हैं। हालांकि चेंज आता है ना वो है यार यूआई के अंदर। अब मोटो में आपको क्लीन स्टॉक एंड्रॉइड पूरी एक तरीके से एक्सपीरियंस मिलती है, वहीं यार वन प्लस भी आपको एंड्रॉइड 12 देता है, लेकिन यहाँ पे ऑक्सीजन ओएस या मैं कहूँ कलर ओएस वाली स्किन इसके अंदर चढ़ी हुई आपको देखने को मिलेगी। पर्सनली यार कलर ओएस अब यहाँ पे या मैं कहूँ ऑक्सीजन ओएस इतनी पसंद मुझे नहीं आई है, बहुत ही बेसिक और बहुत ही नॉर्मल सी आपको लगती है। एंड्रॉइड 12 के बहुत ज्यादा कस्टमाइजेशन वाले फीचर्स वगैरह भी नहीं मिलते हैं। वहां पे मोटो आपको काफी बेटर यहाँ पे देता है मैं कहूंगा, चाहे वो नोटिफिकेशन पैनल हो या एंड्रॉइड 12 के आपको कुछ इस डायनेमिक यूआई वाले फीचर्स वगैरह हो या मोटो के ही खुद फीचर क्यों ना हो, दोनों में ही मैं कह सकता हूँ मोटो की यूआई यहाँ पे मैं कहूंगा ऑक्सीजन और इसके मुकाबले मुझे ज्यादा बेटर लगी है। ऑप्टिमाइजेशन दोनों में ही सेम है, बग्स वगैरह भी दोनों में नहीं देखने को मिलते हैं, लेकिन यार पर्सनली आई थिंक यार मोटो की यूआई थोड़ी सी बेटर यहाँ पे मुझे लगी है। बाकी दोनों में ही गूगल डायलर आपको मिल जाएगा, तो कॉल रिकॉर्डिंग टाइम पता चल जाएगा कि कॉल रिकॉर्डिंग शुरू हो चुकी है। बाकी अगर बात रहती है बैटरी की, तो यहाँ पे यार देखो दोनों में ही फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी यहाँ पे दी हुई है और यार बैटरी ऑप्टिमाइजेशन में कहूंगा मोटो की डिस्प्ले के साथ आपको बहुत ही बेटर देखने को मिलता है। सेवन आवर प्लस का बहुत ही ईजी यहाँ पे मुझे बैटरी बैकअप इसके अंदर देखने के लिए मिल गया था। वही वन प्लस में यार साढ़े छह घंटे के आसपास ही जाता है और जाते जाते दम तोड़ देता है। तो यहाँ पे बैटरी बैकअप भी यहाँ पे मैं कहूंगा मोटो का बेटर मिलता है। और चार्जिंग की बात रही तो यहाँ पे यार दोनों में ही थर्टी थ्री वॉट की चार्जिंग मिल जाती है। हालांकि मोटो एक घंटा पच्चीस मिनट के अराउंड लेता है फुल चार्ज होने में, वही वन प्लस एक घंटा उन्नीस मिनट के अराउंड लेता है फुल चार्ज होने में। बहुत ज्यादा मेजर डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा, लेकिन डिफरेंस मिलता है वो है कैमराज में। बैक में आपको यार मोटो में फिफ्टी मेगापिक्सल का ओआईएस के साथ आने वाला Camera सेंसर है, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी Camera है। वही वन प्लस में आपको सिर्फ देखने को मिलेगा सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन सेंसर और इसके अंदर कोई भी अल्ट्रा वाइड नहीं मिलता है एंड सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी Camera. बाकी यार तो Camera यूआई दोनों की ही सिमिलर से आपको देखने के लिए मिल जाती है। दोनों में ही आप यार ten eighty P thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो, मोटो में सिक्सटी एफ पी एस तक भी आप कर सकते हो। तो रिकॉर्डिंग के मामले में वीडियो में मोटो थोड़ा सा आपको अच्छा देखने के लिए मिल जाएगा। कैमरास की अगर मैं बात करूं, अगर आप देखोगे तो वन प्लस की फोटोज आपको थोड़ी सी डार्कर साइड में देखने को मिलेगी, वही मोटो और मोटो आपको थोड़ी सी वार्मर टोन में यहाँ पे फोटो देता है। उसी के अलावा डिटेल्स वगैरह भी अगर मैं कहूंगा तो मुझे मोटो में थोड़ी सी बेटर डिटेल्स देखने के लिए मिली है as compare to Nord. Dynamic range दोनों का ही सोसो टाइप का आपको देखने के लिए मिल जाएगा। हालांकि यार बहुत ज्यादा सैचुरेट कर देता है किसी किसी टाइम पे वन प्लस, जो कि यार मोटो कंट्रोल में करके रखता है, इतने ज्यादा सैचुरेट नहीं करता है। और दिखने में भी फोटोज यार मोटो की थोड़ी सी बेटर लगती है। सरप्राइजिंगली यार वन प्लस पता काम ज्यादा करता है सिर्फ ओवर सैचुरेट करने में, मतलब फोटो को एकदम बूस्ट कलर कर दो बस हो जाएगा काम, इस तरीके से थोड़ी ना काम होता है। वहां पे मैं कहूंगा मोटो थोड़ा सा बेटर वर्क करता है। हालांकि यार प्राइस वर्थ इट वाला पूरा Camera नहीं है, लेकिन यार नॉर्ड के मुकाबले तो मैं कहूंगा जरूर से यहाँ पे आपको बेटर फोटोज मिल जाएगी। अल्ट्रा वाइड तो मिलता ही नहीं है नॉर्ड में, तो कंपेयर करा ही क्या जाए। हालांकि अगर बात रहती है सेल्फी Camera की, तो यहाँ पे मैं जरूर से कहूंगा यार मुझे मोटो की पर्सनली फोटोज इतनी पसंद नहीं आती है, लेकिन यार यहाँ पे अगर मैं देखूं ना तो नॉर्ड की फोटो मुझे और ज्यादा बुरी लगी है। एक तरफ तो यार इतना ओवर सैचुरेट के साथ साथ इतनी कॉन्ट्रास्टी फोटो बना दिया है कि कभी लगता है कि यार आपका चेहरा कितनी बीमारी से उठा हुआ पेल पेल टाइप का यहाँ पे लगता है। और यहाँ पे मोटो को देखोगे तो फोटोज वगैरह आपको अच्छी मिल जाएगी, कलर्स वगैरह की यहाँ पे यार ट्यूनिंग काफी अच्छी करी गई है। आउटडोर में तो मैं कहूंगा यहाँ पे जरूर से मोटो की फोटोज वगैरह आपको थोड़ी सी बेटर देखने को मिल जाती है। और मोटो में अगर आप बैकग्राउंड में हार्श लाइटिंग है तो कभी कभी डिटेक्ट नहीं कर पाता है। लेकिन यार यहाँ पे मैं कहूंगा वन प्लस से सही फोटो यार मोटो की लग रही है दिखने में, ये चीज आप अपने स्क्रीन पे भी देख सकते हो। मतलब ओवरऑल अगर बात करी जाए ना तो वर्थ इट तो बिल्कुल नहीं लगेगा आपको यार यहाँ पे यार एक्सपेंड करना कि यार मैं नॉर्ड ले लूं बस ब्रांड वैल्यू को देख के। एलसीडी डिस्प्ले, बेकार सिंगल Camera, परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक सी और अपडेट्स का भी कोई आता पता नहीं। उससे बेटर तो मैं कहूंगा जरूर से मोटो का आपको ये फोन देखने को मिल जाता है, लुक वाइज भी, पी ओलेड वाइज भी, Camera वाइज भी अच्छा आपको देखने को मिलता है। यहां तो मैं कहूंगा कोई कंफ्यूजन होना ही नहीं चाहिए आपके मन में कि नॉर्ड के बिटवीन और मोटो के बिटवीन में कौन सा लिया जाए। भाई मोटो ही मैं कहूंगा यहाँ पे बेटर आपको देखने को मिलता है। बाकी अगर आपका कोई भी प्रश्न है तो कमेंट सेक्शन में जरूर से ड्रॉप कर सकते हो। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा आपसे एक और वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye.